तो दोस्तों, भारत की पहली bullet train यानी कि मुंबई से लेकर के अहमदाबाद के बीच में बनने वाली 508 kilometre high speed rail corridor से अब कुछ नए अपडेट सामने निकल के आ रहे हैं, जहां पर नवनियुक्त रेल मंत्री Ashwini Vaishnaw जी ने रविवार को मुंबई से लेकर के अहमदाबाद के बीच में बनने वाली हाई स्पीड रेल कॉरिडोर के लिए प्रोग्रेस रिपोर्ट मांगी थी। साथ ही में उन्होंने एक मीटिंग की national high speed rail corporation limited के प्रबंधक निदेशक श्री सतीश अग्निहोत्री जी के साथ, और वहां पर उन्होंने एग्जैक्टली जो भी अपडेट्स हैं वो सारे शेयर किए हैं। तो यहाँ पर हम पहले बात करें तो उन्होंने कहा कि कुल तेरह सौ छियानवे हेक्टेयर में से एक हज़ार पैंतीस हेक्टेयर भूमि का अधिग्रहण किया जा चुका है इस पूरी परियोजना के लिए। और उन्होंने कहा कि अब तक चौहत्तर परसेंट भूमि का अधिग्रहण किया गया है, जिसमें से नब्बे परसेंट हिस्सेदारी जो है वो गुजरात में है। वहीं महाराष्ट्र के अंदर सिर्फ पच्चीस प्रतिशत भूमि का ही अधिग्रहण किया गया है। इसी के साथ में केंद्र शासित प्रदेश दादरा नगर हवेली की परियोजना में छियानवे प्रतिशत भूमि का अधिग्रहण भी किया जा चुका है। साथ ही में दादरा नगर हवेली के बानवे परसेंट अलाइनमेंट में टोटल पांच स्टेशन हैं जिनके ऊपर काम भी शुरू किया जा चुका है। इस प्रोजेक्ट में दो हज़ार दो सौ लोग और तीन सौ स्पेशल मशीन्स काम कर रही हैं, जिससे इस काम को कंप्लीट किए जाने की तरफ काम किया जा रहा है, जिससे इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट किया जाएगा। साथ ही में इस परियोजना यानी कि जो गुजरात में प्रोजेक्ट है उसमें नब्बे परसेंट जो जमीन की हिस्सेदारी है वो ठेकेदारों को दे दी गई है, जिससे वो वहां पर काम को कर सकें। साथ ही में इस परियोजना के लिए पाँच हज़ार तीन सौ से भी ज्यादा ड्राइंग और वेरियस टाइप के स्ट्रक्चर को भी पेश किया गया है, जिससे जियो टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन इसी के साथ में सात सौ पिचासी लोकेशंस के ऊपर भी अलग अलग प्रकार की टेस्टिंग की जा रही है। और एकदम लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात करें तो दस जगहों पर काम स्टार्ट हो चुका है, जिसको इसी वर्ष के तिमाही यानी कि लास्ट के तीन महीने तक कंप्लीट किया जाना है, जिसमें लगभग दो सौ सैंतीस किलोमीटर की लंबाई शामिल है और इसका जो अगला काम है वो दो हज़ार बाईस में स्टार्ट होगा। साथ ही में उन्होंने अपडेट्स में ये भी कहा कि महाराष्ट्र में ज़्यादा महामारी फैली है, इस वजह से भी भूमि का अधिग्रहण जो है वो काफ़ी ज़्यादा धीमा पड़ा है। इसके साथ में और भी कई रीजंस है जिसके बारे में आप सभी लोग भलीभांति जानते हैं। साथ ही में Ashwini Vaishnaw जी ने इस चीज़ की जानकारी खुद अपने ट्विटर हैंडल पर शेयर की है, तो आप ये देख सकते हैं। फिलहाल आप लोगों का इस bullet train की अपडेट के बारे में क्या कहना है, अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। ऐसे ही भारत के जुड़े हुए छोटे बड़े अपडेट्स पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।